भूमिका। सामग्री। संत महात्माओं के उपदेश के संबंध में कुछ लिखते समय अक्सर यह कठिनाई सामने आती है कि उनकी वाणी शुद्ध रूप में नहीं मिलती। उनके जीवन का वृतांत लिखना तो और भी कठिन हो जाता है, क्योंकि उनके जीवन के संबंध में विश्वसनीय सामग्री नहीं के बराबर होती है। Sant Charandas जी के विषय में ऐसा नहीं कहा जा सकता। आप ऐतिहासिक दृष्टि से हमसे अधिक दूर नहीं हैं। आपकी वाणी भक्ति सागर नामक ग्रंथ में प्रकाशित हो चुकी है और उपलब्ध है। यह ग्रंथ लगभग 800 पृष्ठों का है। इसमें विभिन्न विषयों पर उनकी छोटी बड़ी कई रचनाएं सम्मिलित हैं। Sant Charandas जी के जीवन के संबंध में आपके जीवन काल में ही चर्चा होने लगी थी। आपके निधन के तुरंत बाद आपके तीन प्रेमी शिष्यों, श्री रामरूप जी, श्री जोगजीत जी और श्री जसराज जी उपकारी ने अपने सदगुरु के जीवन और उपदेश के संबंध में श्री गुरु भक्ति प्रकाश, श्री लीला सागर और भक्त बावनी नामक काव्य ग्रंथों की रचना की। इन काव्य ग्रंथों में आपके जीवन और उपदेश के विषय में पर्याप्त सामग्री उपलब्ध है। आपकी शिष्या सहजोबाई ने भी अपने कुछ पदों में अपने गुरुदेव के जन्म समय, जन्म स्थान और वंश तथा परिवार के बारे में जानकारी दी है। Sant Charandas जी के बारे में लिखने का कार्य केवल उनके शिष्यों तक ही सीमित नहीं रहा। आपके शिष्यों के शिष्यों ने भी अपने दादा गुरु के जीवन और उपदेश के संबंध में अनेक रचनाएं रची हैं। यह क्रम 19वीं शताब्दी के मध्य तक तेजी से और बाद में कुछ मंद गति से चलता रहा। आपके नाम और उपदेश से जुड़े चरणदासी या शुक संप्रदाय के कवियों की गिनती सैकड़ों में की जाती है और उनकी प्रकाशित और अप्रकाशित रचनाओं की गिनती हजारों में बताई जाती है। ध्यान दें, चरणदास जी के गुरु श्री शुकदेव जी के नाम पर प्रचलित संप्रदाय को शुक संप्रदाय कहा जाता है। Sant Charandas जी के जीवन और उपदेश के विषय में सामग्री एकत्रित करने और उस पर विचार करने का कार्य केवल सांप्रदायिक और धार्मिक स्तर पर नहीं, विशुद्ध साहित्यिक और ऐतिहासिक स्तर पर भी निरंतर जारी रहा है। James Hastings, H H Wilson, William Crookes और सर जॉर्ज ग्रियर्सन जैसे पश्चिमी विद्वानों ने इस ओर सबसे पहले कदम उठाया। इस क्षेत्र में काम करने वाले भारतीय विद्वानों में doctor Triloki Narayan Dikshit, doctor Kshitimohan Sen, doctor Pitambar Dutt Barthwal, doctor Ramkumar Verma, Acharya Parshuram Chaturvedi और डॉक्टर श्याम सुंदर शुक्ल प्रमुख हैं। इन सभी ने तथा कुछ अन्य विद्वानों ने, जिनमें प्रभुदत्त ब्रह्मचारी, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, बाबू ब्रज रतनदास, पंडित गणेश प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर अवध बिहारी लाल कपूर आदि शामिल हैं। Sant Charandas जी पर प्रचुर मात्रा में अच्छे साहित्यिक और आलोचनात्मक स्तर की सामग्री प्रस्तुत की है। अकेले डॉक्टर श्याम सुंदर शुक्ल का बारीक टाइप में प्रकाशित 800 पृष्ठों का चरणदासी संप्रदाय और उसका साहित्य नामक शोध ग्रंथ Sant Charandas जी के जीवन और उपदेश पर पर्याप्त प्रकाश डालता है। इसमें अपने समय के धार्मिक तथा राजनीतिक वातावरण में चरणदास जी के उपदेश के ऐतिहासिक महत्व पर ही नहीं, बल्कि उसके अन्य पहलुओं पर भी विस्तार और गहराई के साथ विचार किया गया है। इससे पूर्व डॉक्टर त्रिलोकी नारायण दीक्षित अपने शोध ग्रंथ में आपके जीवन और उपदेश के संबंध में उच्च स्तर की विद्वत्तापूर्ण सामग्री एकत्रित कर चुके थे। हमारा अभिप्राय आपके जीवन और वाणी के संबंध में किसी नए स्रोत को ढूंढना या किसी नई सामग्री को एकत्रित करना नहीं है, बल्कि एक मध्यम आकार की रचना द्वारा Sant Charandas जी के जीवन के विषय में संक्षिप्त जानकारी देना और उनकी वाणी में उपलब्ध संतमत के मूल उपदेश को प्रकाश में लाना है, ताकि संतमत के साधारण श्रोता और परमार्थ के खोजी इस महात्मा के जीवन, उपदेश और वाणी से सहज रूप में परिचित हो सकें। इस प्रयत्न में हमारी कठिनाई सामग्री की कमी नहीं, बल्कि इसकी अधिकता है, क्योंकि हमारा उद्देश्य अनेक विषयों पर उपलब्ध बहुत सी सामग्री में से केवल मूल उपदेश को निकालकर उसे सरल रूप में प्रस्तुत करना है। समय। Sant Charandas जी का समय 1703 से 1782 ईस्वी है। धर्म, राजनीति, सदाचार आदि अनेक दृष्टियों से यह पतन का समय था। राजनीतिक दृष्टिकोण से औरंगजेब की मृत्यु के साथ ही मुगल शासन की शक्ति और वैभव का सूर्य अस्त होने लगा था।
औरंगज़ेब के बाद उसके बेटों में दिल्ली की गद्दी के लिए खूनी संघर्ष हो गया था। हुकूमत की प्राप्ति के लिए युद्ध एक रिवाज बनता जा रहा था। लगभग पचास वर्ष के थोड़े से समय में एक के बाद एक सात बादशाह दिल्ली के सिंहासन पर बैठे। इन बादशाहों का अधिकतर समय राज्य प्राप्त करने या राज्य कायम रखने के लिए भयानक युद्धों में व्यतीत होता रहा। राज दरबार राजनीतिक शक्ति और ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए चली जाने वाली भयानक चालों का अखाड़ा बन गया था। वजीरों, सिपा सलारों और नवाबों की बात तो दूर रही, बादशाह का अपने बेटों और निकट संबंधियों पर से भी विश्वास उठ गया था। शाही परिवार के लोग वजीरों, नवाबों और सिपाहियों सिपा सालारों से मिलकर अनेक प्रकार के षड्यंत्रों में उलझे रहते थे। जाट, बुंदेले, राजपूत, मराठे और सिख शाही ताकत को ललकार रहे थे और उससे हर समय युद्ध छेड़े रहते थे। इसके अलावा देश को नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के आक्रमणों का शिकार होकर भयानक रक्तपात और भीषण लूटमार की असह्य पीड़ा में से भी गुजरना पड़ा। स्वार्थ, विश्वासघात और अवसरवाद ने मारधाड़, छीना झपटी और बेचैनी का वातावरण पैदा कर दिया था। नियमों, मान्यताओं और मर्यादाओं की होली हर ओर जलती दिखाई देती थी। पिता पुत्र, भाई भाई और स्वामी सेवक के संबंधों की पवित्र चादर फटकर चिथड़े चिथड़े हो गई थी। व्यक्तिगत आचरण तथा सामाजिक मर्यादा की बुनियादें चरमरा गई थीं। प्रेम, त्याग और सेवा की बात तो दूर रही, सत्य, न्याय और आपसी सहानुभूति भी शायद ही कहीं देखने को मिलती थी। इस काल के महान सूफी दरवेश साईं बुल्ले शाह 1680 से सत्रह तक ने अपनी एक काफी में इस समय के राजनीतिक उतार चढ़ाव और सामाजिक तथा नैतिक पतन का बड़ा ही सजीव वर्णन किया है। आप कहते हैं कि कौओं, चिड़ियों, गधों और भिखारियों की पो बारह हो रही है और बाजों, घोड़ों और राजाओं की दशा बिगड़ती जा रही है। भाई भाई, पिता पुत्र और माँ बेटी में प्रेम और एकता का अभाव होता जा रहा है। अनेक लोगों के घर उजड़ गए हैं, अनगिनत लोग कंगाल हो गए हैं और अनेक लोग अपने मरे हुए संबंधियों की याद में दरी बिछाए बैठे हैं। सच बोलने वालों को दुत्कारा जा रहा है और झूठों का बोलबाला है।
ਉਲਟੇ ਹੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਆਏ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਭੇਦ ਸੱਜਣ ਦੇ ਪਾਏ। ਕਾਂ ਲੰਗੜਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ, ਚਿੜੀਆਂ ਜੁਰੇ ਢਾਏ। ਕੋੜੇ ਚੁੱਗਣ ਅਰੂੜੀਆਂ ਤੇ, ਗੱਦੋਂ ਖਵੇਦ ਪਵਾਏ। ਆਪਣਿਆਂ ਵਿੱਚ ਉਲਫਤ ਨਾਹੀ, ਕਿਆ ਚਾਚੇ ਕਿਆ ਤਾਏ। ਪਿਉ ਪੁੱਤਰਾਂ ਇਤਫਾਕ ਨ ਕਾਈ, ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਨ ਮਾਏ। ਸੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਏ ਮਿਲਦੇ ਧੱਕੇ, ਝੂਠੇ ਕੋਲ ਬਹਾਏ। ਅਗਲੇ ਹੋ ਕੰਗਾਲੇ ਬੈਠੇ, ਪਿਛਲਿਆਂ ਫਰਸ਼ ਵਿਛਾਏ। ਪੂਰਿਆਂ ਵਾਲੇ ਰਾਜੇ ਕੀਤੇ, ਰਾਜਿਆਂ ਭੀਖ ਮੰਗਾਏ। ਬੁੱਲ੍ਹਿਆ ਹੁਕਮ ਹੁਜ਼ੂਰੋਂ ਆਇਆ, ਤਿਸਨੂੰ ਕੌਣ ਹਟਾਏ। धार्मिक परिस्थितियां भी ठीक नहीं थी। धर्म का आधार दया और प्रेम है, परंतु बादशाहों द्वारा पैदा की गई धार्मिक कट्टरता के उन्माद ने हर और निर्दयता, हिंसा और घृणा का विष घोल दिया था। न केवल एक धर्म दूसरे धर्म का शत्रु बना हुआ था, बल्कि एक ही धर्म के अलग-अलग फिरके भी एक दूसरे के खून के प्यासे हो चुके थे। मौलवियों, पंडों, नाथों, योगियों, सिद्धों और भिक्षुओं की कमी नहीं थी, पर हर ओर दंभ, बेख और छल का बोलबाला था। तथा कथित धर्मों और धर्म के मानने वालों की भरमार थी, पर सच्चा धर्म और धर्मात्मा कहीं दिखाई नहीं देते थे। योग का अर्थ है आत्मा को परमात्मा से जोड़ना और एकमात्र सद्गुरु ही आत्मा को परमात्मा से जोड़ सकता है। इसलिए योग का लक्ष्य है सद्गुरु की सहायता से अभ्यास द्वारा अपने आप को परमात्मा में लीन करना। उन दिनों सच्चे योगियों का अभाव था और तथाकथित योगी घर बार को त्यागने, जटा रखने, कान फड़वाने, भभूत रमाने, अनेक प्रकार का भेष धारण करने तथा हठ कर्मों, चौरासी आसनों और मंत्र तंत्र द्वारा रिद्धियों सिद्धियों को प्राप्त करने को ही योग का आदि और अंत समझने लगे थे। बौद्ध मत तथा जैन मत भी मूर्ति पूजा आदि बाहरी क्रियाओं में उलझकर रह गए थे। लोग नामदेव, रविदास, कबीर और नानक जैसे संतों तथा बख्तियार काकी, फरीद, निजामुद्दीन औलिया आदि फकीरों के बताए हुए प्रभु भक्ति, सतगुरु भक्ति और नाम भक्ति के सीधे साधे मार्ग को भूलकर अनेक प्रकार के भ्रमों, शंकाओं और बाहरमुखी कर्मकांडों की भूल भुलैया में खो चुके थे।
पूर्ण संतों और सच्चे दरवेशों के बताए अंतर्मुख भक्ति के सहज साधन का स्थान मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा, पाठ कीर्तन, दान पुण्य और अनेक प्रकार के बाहरमुखी साधनों ने ले लिया था। जिन लोगों का थोड़ा बहुत झुकाव अंतर की ओर था, उनका ज़ोर भी प्राणायाम, पिंड के छह चक्रों की साधना तथा अन्य कठिन और कष्टदायक युक्तियों पर ही था। सच्ची अंतर्मुखी आध्यात्मिक साधना ना के बराबर थी। यह वह वातावरण था जिसमें संत चरणदास जी को विचरना और कार्य करना पड़ा। ऐसा वातावरण संतों के लिए एक विशेष चुनौती का अवसर होता है। अविद्या की अधिकता ही विद्या के प्रकट होने का कारण बनती है। संतजन अपार रूहानी शक्ति के मालिक तो होते ही हैं, साथ ही अथाह प्रेम, दया, धैर्य और त्याग के पुंज भी होते हैं। अज्ञान का अंधकार जितना अधिक घना होता है, संतों के प्रेम और दया का सागर उतना अधिक तरंगित होता है। संतजन परिस्थितियों की कठोरता से नहीं घबराते। वे हर प्रकार के वातावरण में धैर्य और विश्वास के साथ जीवों को चिताने और धुरधाम पहुँचाने का कार्य करते हैं। अपने समय में Sant Charandas जी ने भी ऐसा ही किया। अपनी प्रभु भक्ति और परोपकार भावना के बल पर आपने सभी कठिनाइयों और विरोधों पर विजय प्राप्त की। मानवता के प्रति प्रेम और निष्काम कल्याण भावना के सहारे आप अपने कार्य में निरंतर आगे बढ़ते गए। अंत में पापों और दुराचारों की भीषण गर्मी से तपते हुए रेगिस्तान में आपके अलौकिक उद्यम से शीतलता प्रदान करने वाले अमृत की वर्षा होने लगी। आपके अथक प्रयत्नों के कारण सच्ची भक्ति और सच्चे ज्ञान का ऐसा विशाल और निर्मल प्रवाह जारी हो गया कि उसमें स्नान कर अनगिनत लोग अपने चारों ओर फैले हुए विष भरे वातावरण के प्रभाव से बच गए और आत्मिक निर्मलता के सच्चे मार्ग पर चलकर अपना जीवन सफल बना गए। मेरा परम सौभाग्य है कि मुझे मेरे सदगुरु महाराज चरण सिंह जी ने इस संत के जीवन और उपदेश के संबंध में प्रस्तुत पुस्तक लिखने की केवल आज्ञा ही नहीं दी, बल्कि पग पग पर मेरा मार्गदर्शन भी किया। उनके दया में मार्गदर्शन के बिना इस कार्य को पूरा करना संभव नहीं था। लेखक उन सभी विद्वानों और लेखकों का आभारी है, जिनकी रचनाओं से उसे न केवल बहुत सी सामग्री प्राप्त हुई है, बल्कि उसके इस प्रयास को एक दिशा भी मिली है। तिलक राज शंगारी।